आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ डिटेल नॉलेज देने वाली हूँ कि मेल के सेल कैसे पता चलेगा कि वो मेल के सेल हैं जो कि female के अंदरूनी भाग तक पहुंच गए हैं और अंडे को फर्टिलाइज कर दिया है। मैं आपकी जानकारी के लिए एक चीज़ बताना चाहूंगी कि आपकी प्रेगनेंसी को कंसीव होने के लिए सिर्फ एक दो चरण नहीं बल्कि तीन चरण का होना ज़रूरी है। पहला चरण होता है मेल के जो सेल्स हैं वो काफ़ी हेल्दी होने चाहिए, उनकी मोबिलिटी अच्छी होनी चाहिए, उनकी काउंट अच्छी होनी चाहिए। दूसरी चीज़ होती है कि महिलाओं का अंडा जो कि पूरी तरह से स्वस्थ होना चाहिए, उनकी एक परफेक्ट साइज आनी चाहिए और जब वो पूरी साइज पे आए और उनका सही टाइम पे ओवल्यूशन हो, वो होता है आपका दूसरा चरण। और तीसरा चरण होता है कि Implantation आपका सक्सेसफुल हो जाए, यानी कि दोनों के fertilization के बाद से Implantation अगर सक्सेसफुल नहीं होगा तब आपकी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होगी, क्योंकि जो थर्ड चरण है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसी से आपकी uterus की दीवार पर जब बच्चा चिपकता है वहीं पर आपकी प्रेगनेंसी रुकती है और पूरे नौ महीने के लिए वो सस्टेन होती है। लेकिन अब बात करते हैं कि हमें कैसे पता चलेगा कि जो मेल के सेल हैं वो female बॉडी तक अंदर पहुंच गए हैं, अंडे को फर्टिलाइज कर दिया है। आज उसी के बारे में डिस्कशन करने वाली हूँ। वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव है, प्लीज शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे बहुत बहुत स्वागत है। जब भी ऐसी कोई चीज़ें सामने नजर आती हैं, हमारी प्रेगनेंसी के लिए हम बहुत सारी चीज़ें दिमाग लगाते रहते हैं कि क्या टिप्स एंड ट्रिक्स ट्राई करें, लेकिन एक चीज़ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो है अपने ओवल्यूशन को समझना। महिला की बॉडी में अगर ओवल्यूशन हो रहा है, ओवल्यूशन के संकेत आ रहे हैं, ओवल्यूशन से कैसे रिएक्ट कर रही है आपकी बॉडी, उस हिसाब से उसको समझना और सही टाइम पे रिएक्शन को देखते हुए अपने रिलेशन भी प्लान करना। यानी कि सही टाइम पे अगर आपने रिलेशन प्लान नहीं किया तो आपने चाहे जितने भी टिप्स एंड ट्रिक्स ट्राई कर लिए हैं उसका कोई भी महत्व नहीं बचता है। तो आपको सबसे पहले ओवल्यूशन को ट्रैक करना है। आपके कैलेंडर मेथड से आप देखिए, आप अपने ओवल्यूशन को देखिए, अपनी बॉडी के सिम्टम्स पहचानिए और उसी हिसाब से आप रिलेशन भी प्लान करेंगे। दूसरी चीज़ होती है कि जैसे ही महिला और पुरुष संपर्क में आते हैं आपको कुछ चीज़ों को ज़रूर फॉलो करना चाहिए। उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो है कि आपको रिलेशन के पहले, रिलेशन के मतलब दौरान और रिलेशन के बाद आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, और वो डिटेल नॉलेज है, छः मिनट की वीडियो है। आप उस वीडियो की लिंक मैं एंड स्क्रीन पे ड्रॉप करूंगी, आप ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आपको क्लियर कट एक पिक्चर नजर आए कि आपको उस टाइम पे क्या चीज़ें करनी चाहिए। तीसरी चीज़ होती क्या है कि जब भी अगर आपका रिलेशन प्लान करके हो जाए, महिला को और पुरुष को दोनों को इतना ज्ञात होता है कि हाँ मेल के जो सेल हैं अब रिलीज हो चुके हैं, क्योंकि आपको ये क्लियर कट अंदेशा पता चलता है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे कपल होते हैं जिनको एक समस्या होती है कि सारा का सारा डिस्चार्ज आउट हो जा रहा है। इसकी भी मन में जो क्वेरीज होती हैं वो भी मैंने एक अलग वीडियो बनाई हुई है, उसके ऊपर मैं एक, एक वीडियो की लिंक मैं एंड स्क्रीन पर ड्रॉप करूंगी, आप जरूर देख लीजिएगा कि ये जो लिक्विड का जो डिस्चार्ज होता है, आपको पता है कि जब डिस्चार्ज होता है इसका मतलब कि सेल्स आउट हो चुके हैं। रही जहां तक बात कि वो कितने समय तक अंदर जाएंगे, तो देखिए समय की अगर मैं बात करूं तो हार्डली कुछ मिनट्स का वक्त लगता है और कुछ मिनट्स में ही आपके जो female का जो बॉडी पार्ट है वहाँ पर वो सारे सेल्स वहाँ पर मौजूद होते हैं और फर्टिलाइज करने के लिए अंडे को वहाँ पर प्रिपेयर हो रहे होते हैं। क्योंकि कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड लगता है, कुछ टाइम बहुत ही कम लगता है जहाँ पर वो जल्दी जल्दी अगर वो अच्छी मोबिलिटी के हैं तो वो जल्दी से जल्दी ये चाहेंगे कि अगर अंडा प्रेजेंट होगा तो उसको जल्दी से जल्दी उसका fertilization वो कर दें। तो fallopian ट्यूब तक उनका पहुंचना सही सलामत ज़रूरी होता है। और इस टाइम को लेके अगर आप मैं थोड़ा एक लमसम अगर मैं बात करूं तो तीन से पाँच मिनट का समय लग जाता है। डिपेंड करते हैं कि किसकी ओवल्यूशन किस टाइम पे हुई है, उसके हिसाब से बातें आती हैं। क्योंकि अगर आपने ओवल्यूशन के पहले रिलेशन प्लान किया है तो उस टाइम पे female का अंडा प्रेजेंट ही नहीं है, तो उसका fertilization होने में समय लगेगा। क्योंकि जैसे ही अंडा आएगा, जो पहले के जो सेल्स हैं या फिर अगर आपने एक दिन पहले अगर उसको प्रोवाइड करा दिया तो उस हिसाब से fertilization का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होगा। लेकिन कुछ महिलाओं को आपने देखा होगा कि ओवल्यूशन के बाद उन्होंने ट्राई किया है, अगर आप उसके 12 घंटे के बाद ट्राई करिएगा तो पहले से शरीर में अगर अंडा रहेगा तो उस हिसाब से भी fertilization उसी हिसाब से होगा। यानी कि सारे की सारी डिपेंडेंसी male के सेल के साथ होती है कि उनकी मोबिलिटी कितनी अच्छी है। जितनी अच्छी मोबिलिटी रहेगी, जितने अच्छे अंडे की क्वालिटी होगी, fertilization होना उतना ही आसान होगा। अब रही बात कि जब अगर fertilization होता है तो आपको संपर्क के करीब एक हफ्ते के बाद ही Implantation का लक्षण महसूस होता है। और ये जो Implantation होती है वो एक बिल्कुल सटीक तरीका होता है ये जानने के लिए कि आपकी प्रेगनेंसी रुक गई है। तो प्रेगनेंसी जब भी अगर आपकी कंसीव होनी होगी, आपको पीरियड डेट मिस होने का इंतजार नहीं करना है, बल्कि Implantation के कुछ ऐसे सिम्टम होते हैं जो कि आपको बताते हैं कि हाँ अब अंडा जो male के सेल हैं उनसे मिल चुका है। तो ऐसे केस में आपको समझने की आवश्यकता है कि महिलाओं को हल्की फुल्की क्रैम्पिंग या तो उनके लेफ्ट साइड में, पेट का जो लेफ्ट साइड होता है या राइट साइड होता है, कभी पर भी कहीं पर भी आपको हल्की फुल्की क्रैम्पिंग महसूस होती है, या बहुत सारी महिलाओं को अराउंड 60 टू 70 परसेंट जो महिलाएं होती हैं उनको Implantation की ब्लीडिंग भी होती है, जो हल्की फुल्की स्पॉटिंग के रूप में होती है। अगर उनको हल्का फुल्का स्पॉटिंग जैसा फील हुआ, मे बी शायद एक से दो ड्रॉप अगर ब्लड के आपको दिखाई दिए हैं, या फिर कई बार आपको लाइनर लेने की आवश्यकता होती है या फिर पैड लगाने की आवश्यकता होती है, लेकिन इतनी ज़्यादा ब्लीडिंग आपको नहीं होती है कि पैड की आवश्यकता पड़े, भले आपको लाइनर आप यूज़ कर सकती हैं। या कई बार आप अगर टिश्यू पेपर पे भी आप देखिएगा तो हल्की फुल्की ब्राउन की डिस्चार्ज या फिर पिंक डिस्चार्ज अगर आपको दिखाई देती है तो ये आपकी Implantation का एक बहुत ही महत्वपूर्ण सिम्टम होता है और यही एक सटीक लक्षण होता है आपकी प्रेगनेंसी का। हालांकि प्रेगनेंसी के 9 से 10 सिम्टम के बारे में मैंने बातें की हैं, लेकिन Implantation अगर आपका हिट हो गया तो आपके बाकी के सिम्टम अपने आप अराइज होंगे, जो कि आपके पीरियड डेट के एक से दो दिन पहले ही आपको फील होते हैं। लेकिन जब पीरियड की डेट मिस हो जाती है तो आपको एक कंफर्मेशन मिलती है कि हाँ अब प्रेगनेंसी आपकी रुक गई है। तो इस तरह से आप जान पाइएगा कि आपके जो सेल हैं, जो आपका अंडा है, वो male के सेल के साथ मिल चुका है और आप गर्भवती हो चुकी हैं। तो होपफुली इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी, सारी की सारी बातें अगर समझ में आई और स्टिल अगर आपके मन में कुछ डाउट रहता है तो प्लीज कमेंट करके आप अपने मन के डाउट मुझसे शेयर कर सकते हैं, मैं उसके ऊपर रिलेटेड वीडियो जरूर बना दूंगी। Thank you so much for watching Twins My World.